Bhediya aaya. एक छोटा सा गांव था, वहां के लोग प्रसन्नतापूर्वक रहते थे। उस गांव के पास ही एक जंगल था। उस जंगल से प्रायः एक भेड़िया गांव में आ जाता था। इस कारण सभी गांव वाले एक दूसरे की भेड़िए से रक्षा करने के लिए सदा तैयार रहते थे। एक दिन गांव का एक बालक पास की चरागाह में अपनी भेड़ों को लेकर गया। भेड़ें चरने लगीं तो वह एक पेड़ के नीचे बैठ गया। थोड़ी ही देर में उसका मन ऊबने लगा। उसे मजाक सूझा। उसने झूठ-मूठ का चिल्लाना शुरू किया, Bhediya aaya, भेड़िया आया। उसकी पुकार सुनते ही सारे गांव वाले लाठी लेकर भेड़िए को मारने चरागाह की ओर भागे आए। वहां पहुंचने पर उन्हें कोई भेड़िया नहीं दिखाई दिया। बालक को हंसता देख गांव वालों को उसकी इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया। फिर सब अपने अपने काम पर लौट गए। अगले दिन लड़के ने फिर वही मजाक किया और चिल्लाना शुरू किया, Bhediya aaya, भेड़िया आया, बचाओ बचाओ। गांव वाले एक बार फिर उसकी मदद के लिए दौड़ पड़े, लेकिन इस बार भी कोई भेड़िया नहीं दिखा। लड़का खुश था कि उसकी चाल फिर से काम कर गई थी। कुछ दिनों के बाद एक दिन चरागाह में पेड़ की छांव में बालक आराम कर रहा था। अचानक भेड़ों ने जोर जोर से मिमियाना शुरू कर दिया। उसने उठकर देखा तो एक भेड़िए को झाड़ियों में घात लगाकर बैठा देखा। वह डरकर चिल्लाने लगा, भेड़िया भेड़िया आया है, बचाओ बचाओ। बालक की चीख गांव वालों ने सुनी। उन्होंने एक दूसरे से कहा, यह भी उस लड़के का कोई मजाक होगा। इस बार हम लोग मूर्ख नहीं बनेंगे। कोई भी गांव वाला बालक की चीख सुनकर भी उसकी सहायता के लिए नहीं आया। भेड़िए ने भेड़ों को पकड़ा और जंगल की तरफ ले गया।
बालक रोता हुआ गांव लौटा। गांव वालों ने उससे पूछा, क्या हुआ? बालक ने भेड़िए के आने और भेड़ों को गाने की बात बताई और शिकायत करी कि चीख सुनकर कोई भी सहायता के लिए नहीं आया। गांव वालों ने कहा, हम तुम्हारी सहायता के लिए आए पर तुमने हमेशा झूठ बोला, इसलिए इस बार तुम्हारे चिल्लाने पर हमने इसे भी तुम्हारा मजाक ही समझा और कोई सहायता के लिए नहीं गया। बालक को अच्छी सीख मिल गई थी। उसने फिर कभी लोगों के साथ कोई मजाक नहीं किया। शिक्षा, झूठ बोलने वालों के सच पर भी कोई विश्वास नहीं करता है। The end.